Hello guys, welcome back to my channel. This is second last part of this series. So please इसको एंड तक ज़रूर देखिएगा बिना स्किप किए, क्योंकि ढेर सारे चेंजेस एक साथ होंगे। So without wasting time let's start the explanation. So last part तक हमने देखा था कि लियो को पता चल जाता है कि जिन जी आर एन की ग्रैंड डॉटर है, वही जी आर एन जिसकी मौत उसके पिता की गलती की वजह से हुई थी। उधर जिन की माँ डॉक्टर लिन को वो कपड़ा दिखाती है जो जिनकी बॉडी पर उस वक्त था जब जिनको उन्होंने गोद लिया था। उस कपड़े को देखते ही डॉक्टर लिन कहती है कि ये तो मेरी बड़ी बहन के हाथों का बनाया हुआ है, इसका मतलब जिन ही मेरी बहन की बेटी है। जैसे ही जिन वहाँ आती है, डॉक्टर लिन कस के उसे अपने गले से लगा लेती हैं और उसे बता देती हैं कि तुम मेरी बहन की बेटी हो, यानी कि मैं तुम्हारी मासी हूँ। लेकिन जिनकी माँ को इस बात का विश्वास नहीं होता और वो कहती है ऐसे कपड़े तो बहुत बनाए जा सकते हैं, तुम इतने दावे के साथ कैसे कह सकती हो कि ये तुम्हारी बहन की बेटी है, मैं इस बात को नहीं मानती। तभी डॉक्टर लिन उस ड्रेस के अंदर छिपे हुए उस टैग को निकाल कर देती हैं जिस टैग पर जिनका नाम लिखा हुआ था। अब शक की कोई गुंजाइश ही नहीं होती। जिन बहुत खुश होती है और अपनी मासी को अपने गले से लगा लेती है। डॉक्टर लिन उसे बताती है कि तुम बहुत ही काबिल ऑफिसर जी आर एन की ग्रैंड डॉटर हो जिन्हें फंसाया गया था। और तभी वो उसे कई साल पहले घटी उस घटना के बारे में बताती है जब पूरी जिया फैमिली को रातों रात ख़त्म कर दिया गया था और उन्होंने जिनकी माँ यानी कि अपनी बड़ी बहन को अपने सामने दम तोड़ते हुए देखा था। जिनकी माँ को बहुत दुख होता है क्योंकि अब उन्हें लगता है कि जिन उन्हें छोड़कर चली जाएगी, लेकिन जिन उनसे कहती है कि बचपन से लेकर आप आज तक आपने मुझे पाल पोस कर बड़ा किया है, आप चिंता मत कीजिए, मैं आपको छोड़कर कभी भी कहीं भी नहीं जाऊंगी। डॉक्टर लिन अब मिस्टर यांग के पास जाती हैं और उनसे कहती हैं कि जब मैंने आपसे पहले कहा था कि जिन ही मुझे मेरी बड़ी बहन की बेटी लगती है तो आपने मुझसे झूठ क्यों कहा, जबकि आप जानते थे कि ये सच है। मिस्टर यांग कहते हैं कि ये सब मैंने तुम लोगों के भले के लिए किया था, क्योंकि अगर किसी को भी जिनकी आइडेंटिटी का पता चल गया तो उसके दुश्मन उसे भी नहीं छोड़ेंगे। जिन बहुत खुश होती हुई लियू से मिलती है और कहती है कि आज मैं तुम्हें एक बहुत बड़ा सीक्रेट बताने वाली हूँ। लियू मन में घबराने लगता है कि शायद जिन को सब कुछ पता चल गया है और जिन उसे बताती है कि क्या तुम जानते हो जिनको मैं अपनी आंटी मानती थी वो सच में मेरी आंटी हैं, डॉक्टर लिन मेरी मासी हैं, मेरी माँ की छोटी बहन, और मैं गवर्नमेंट ऑफिशियल जी आर एन की ग्रैंड डॉटर हूँ। मैं जानती हूँ कि मेरे दादाजी को फंसाया गया था। ये सुनते ही लियो अपनी सोच में खो जाता है क्योंकि वो जानता था कि इस सब के पीछे कहीं ना कहीं उसके पिता का भी हाथ था।
जिन कहती है कि मेरी फैमिली का सबसे बड़ा दुश्मन यैन शिफैन है और मैं उससे बदला लेकर रहूँगी। और लियू उसे केवल इतना ही समझा पाता है कि यैन फैमिली बहुत ही पावरफुल है, इसलिए जल्दबाजी में कोई भी कदम मत उठाना।
इसके बाद लियो अपने घर बैठकर जब जिन के बारे में सोचता है तो उसे समझ नहीं आता कि वो जिन को इस परेशानी से कैसे बाहर निकाले और जो रास्ता वो अपनाता है वो बहुत दुख भरा है। दूसरी ओर जिन डॉक्टर लिन की हेल्प से एक रुमाल पर एम्ब्रॉयडरी बनाती है और उसे लियो को गिफ्ट करने के बारे में सोचती है। लियो हमेशा की तरह जिन के घर के आगे रात को खड़ा हो जाता है, लेकिन वो इस बार जिन से मिलता नहीं है, बल्कि आंखों में आंसू लिए सिर्फ यही सोचता है कि अब जो मैं करने जा रहा हूँ उससे तो मैं बहुत दुख होगा, लेकिन मेरे पास बस यही एक रास्ता है। अगले दिन जिन अपने हाथ से बनाया हुआ रुमाल लियो को गिफ्ट करती है और कहती है कि ये बहुत अच्छा नहीं बना है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि आप हमेशा इसे अपने साथ रखें। तो लियो जानबूझकर बहुत ही रूडली कहता है कि तुमने सोच भी कैसे लिया कि इतना घटिया रुमाल मैं अपने साथ रखूँगा। जिन अचानक से उदास हो जाती है और वो लियो से पूछती है कि क्या कोई गलती हुई है मुझसे जो आप इस तरह से बर्ताव कर रहे हैं। तो लियो कहता है कि अगर तुम जानना ही चाहती हो तो सुनो, अब जब तुम्हारी सच्चाई सबके सामने आ गई है कि तुम जी आर एन के ग्रैंड डॉटर हो, तो मैं एक ऐसी लड़की को नहीं अपना सकता जिसके दादा पर मुकदमा चला हो। मेरी फैमिली की रेपुटेशन बहुत ज़्यादा है और मैं ये नाम मिट्टी में नहीं मिला सकता। जिनको एक पल तो विश्वास ही नहीं होता कि लियो इस तरह से बात कर रहा है, लेकिन वो फिर भी कहती है कि तुम्हारी कोई गलती नहीं है, शायद मेरे दिल ने ही किसी गलत इंसान पर भरोसा कर लिया था। अपने उस रुमाल को वहीं फेंक कर वो वहाँ से रोती हुई चली जाती है। उसके जाते ही लियो ज़मीन पर गिरा हुआ रुमाल उठाता है और उसे अपने साथ लेकर चला जाता है। जिन बहुत दुखी होती है, इसीलिए वो डयांग के पास जाती है और बहुत ज़्यादा ड्रिंक करने लगती है। डयांग उसे रोकने की कोशिश करता है लेकिन वो उसकी बात नहीं सुनती। लियो दूर से खड़ा होकर जिनकी ये हालत देख रहा होता है और मन ही मन उससे माफ़ी मांगता है, लेकिन उसके पास कोई और रास्ता नहीं है। उधर मिस्टर यैन परेशान होते हैं क्योंकि यैन शिफैन अपने पिता से कहता है कि ये कैसे पॉसिबल है कि हिज मैजेस्टी अब आपसे ज़्यादा उस लैंड पर भरोसा करने लगे हैं और उससे पूछना पसंद करते हैं। हमें जल्दी ही इस लैंड का कुछ करना होगा क्योंकि जब तक हिज मैजेस्टी का विश्वास आपके साथ है, यैन फैमिली को कोई डर नहीं। उधर रात में बैठकर लियो एक रिपोर्ट बना रहा होता है कि तभी उसे जिनकी याद आने लगती है और वो उसका बनाया हुआ रुमाल देखने लगता है। यैन शिफैन लैंड को फंसाने के लिए एक चाल चलता है और वो वाइट डियर के पानी में जहर मिलवा देता है। अगले दिन वाइट डियर की मौत हो जाती है और इस बात का जवाब हिज मैजेस्टी लैंड से मांगते हैं क्योंकि उसकी जिम्मेदारी उन्होंने लैंड को ही सौंपी थी।
लेकिन लैन अपनी ज्योतिष विद्या का फ़ायदा उठाकर हिज मैजेस्टी को ये समझा देता है कि वाइट डियर आपको प्रिवेंट करने के लिए आया था और अब उसका काम खत्म हो चुका है, इसलिए उसे तो जाना ही था। यान शिफैन अपने आदमियों से कहकर एक बार फिर डॉक्टर लिन को किडनैप करवा लेता है।
उसने डॉक्टर लिन से कहा कि वो उसे बहुत पसंद करता है और हमेशा उसे अपने साथ रखना चाहता है। जिनको जब ये बात पता चली तो वो ये सोचने लगी कि किस तरह वो अपनी मासी को यान शिफैन के चंगुल से बचाएगी। उस रात भी लियो जिनको देखने के लिए उसके घर के बाहर आया था, लेकिन बिना उससे मिले चला गया। अगले दिन जिनको यान शिफैन के पैलेस में घुसने का एक रास्ता मिल जाता है क्योंकि एक आदमी उसे बताता है कि यान शिफैन के पैलेस में बहुत गेट टुगेदर होने वाला है और जहां उसे ये बियर पहुंचानी है।
उसी गेट टुगेदर में ल्यू भी शामिल होने के लिए आता है और जिन भी एक गुलाम के गेटअप में वहाँ पहुँचती है। जिन ल्यू को देख लेती है, लेकिन ल्यू जिन को नहीं देख पाता। जिनको कुछ सैनिक रोक लेते हैं और वो उससे कुछ सवाल करने लगते हैं। जिन उन सवालों का आंसर नहीं दे पाती, वो फंसने ही वाली होती है कि तभी ल्यू वहाँ पहुँच जाता है और ये कहकर उसे बचा लेता है कि ये मेरी सर्वेंट है और मेरे साथ है। वहाँ से हाथ पकड़कर वो ल्यू को अपने साथ थोड़ा बाहर लेकर आता है और उससे कहता है कि तुम इस तरह से हरकतें क्यों करती हो, क्यों अपनी ज़िंदगी को खतरे में डालती हो। तो जिन उसे बताती है कि क्योंकि डॉक्टर लिन को एक बार फिर से येन शिफैन ने किडनैप कर लिया है और इसीलिए मैं उन्हें बचाने के लिए यहाँ आई थी। तो लियो बहुत प्यार से उससे कहता है कि मैंने तुमसे पहले भी कहा था कि मेरे लिए, कम से कम मेरे लिए अपना ध्यान रखो और जहाँ तक डॉक्टर लिन की बात है तो ये सारी परेशानी तुम मुझ पर छोड़ दो, मैं कुछ ना कुछ सॉल्यूशन ज़रूर निकालूंगा। लेकिन जिन लियो को ताना मारते हुए कहती है कि सर आज आपने मुझे इन सैनिकों से बचा लिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, लेकिन अब आपको मेरे रास्ते में आने की कोई ज़रूरत नहीं है, अपनी परेशानियां मैं खुद हल कर लूँगी और वैसे भी मैं उस जीआरएन की डॉटर हूँ जिसका नाम पूरी दुनिया में बदनाम है, आपको मेरे नज़दीक आने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। इसके बाद जिन अंकल बैगर के साथ छिपती छिपाती हुई यान शिफैन के मेंशन में पहुंच जाती है। वहां जाकर वो लोग डॉक्टर लिन को भी ढूंढ लेते हैं। तीनों वहां से बाहर निकलकर भागने ही वाले होते हैं कि वहां एक अजीब सी स्मेल आती है जिसको सूंघकर तीनों बेहोश हो जाते हैं और ज़मीन पर गिर जाते हैं। और एक्चुअली जिन को पकड़ने के लिए ये सब यान शिफैन का प्लान था, क्योंकि वो जानता था कि जिन अपनी मासी को छुड़ाने के लिए ज़रूर आएगी। यान शिफैन अंकल बैगर को बहुत बुरी तरह से पिटवाता है और डॉक्टर लिन को ब्लैकमेल करता है कि अगर तुम चाहती हो कि मैं इनको कुछ ना करूं तो तुम मेरी बात को मान जाओ। उधर लियो अकाउंट्स की रिपोर्ट लेकर हिज मजेस्टी के पास जाता है और उसे बताता है कि किस तरह अकाउंट्स में गड़बड़ी की जाती है और हिज मजेस्टी के पास एक नकली रिपोर्ट पहुंचाई जाती है। और इस बार ये सब यान शाओ ने किया होता है, जो कि यान फैमिली से ही है। यान शाओ को सबके सामने बुलाकर पूछताछ की जाती है, लेकिन वो अपने फेवर में कोई भी ऐसी बात नहीं बोल पाता जिससे भी जिससे कि वो खुद को निर्दोष साबित कर सके। और तभी यान शिफैन के फादर यान भी इस केस से अपना हाथ पीछे कर लेते हैं और कहते हैं कि यान शाह को मैंने इस काम के लिए इसलिए अपॉइंट किया था क्योंकि मुझे लगता था कि वो टैलेंटेड है, लेकिन ये जो रिपोर्ट अभी सामने आई है इसमें मेरा कोई हाथ नहीं, और इसीलिए हिज मजेस्टी यान शाह को जेल भेज देते हैं। लेकिन यान शिफैन को इस बात पर बहुत गुस्सा आता है। इसके बाद लियो अपने पिता से कहता है कि यान शाओ एक ऐसा पर्सन है जिस पर यान शिफैन बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करता है, इसलिए मैं इस केस का इन्वेस्टिगेशन पूरी तरह से करना चाहता हूँ जिससे कि मैं यान शिफैन के खिलाफ भी एविडेंस इकट्ठे कर सकूँ। नेक्स्ट डे डयांग लियो के पास जाता है और उसे बताता है कि अंकल बैगर और जिन दोनों मिसिंग हैं, और वो लियो को ये भी बता देता है कि डॉक्टर लिन को यान शिफैन ने किडनैप कर लिया था और जिन और अंकल बैगर उन्हें बचाने के लिए गए थे और उसी दिन से वो मिसिंग हैं। ये सुनते ही लियो सीधा यान शिफैन के मेंशन पहुंचता है और उससे डॉक्टर लिन और जिन के बारे में पूछताछ करता है।
जिस बात से कि यान शिफेन साफ इनकार कर देता है कि ना ही मेरे मेंशन में डॉक्टर लिन है और ना ही जिनके बारे में मुझे कुछ पता है, और तुम एम्ब्रॉयडर्ड यूनिफॉर्म गार्ड हो, किसी पर इल्ज़ाम लगाने से पहले तुम्हारे पास पुख्ता सबूत होने चाहिए, अब तुम जा सकते हो। तो आज का पार्ट यहीं ख़त्म होता है। नेक्स्ट पार्ट में हम देखेंगे कि यान शिफेन जिन के साथ क्या हरकत करेगा और क्या लियो जिन को समय रहते ढूंढ पाएगा। अगर आप भी ये सब जानना चाहते हैं तो बने रहिए मेरे साथ। ये सीरीज़ का लास्ट सेकंड लास्ट एपिसोड था और अब जो आएगा वो इसका लास्ट पार्ट होगा जो बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अपने comment करना बिल्कुल ना छोड़ें। आप लोगों ने comment करना पूरे तरीके से छोड़ रखा है, तो प्लीज़ मुझे बताइए कि ये सीरीज़ अब तक आपको कैसी लगी, क्योंकि मुझे तो इस सीरीज़ को एक्सप्लेन करने में और देखने में दोनों में बहुत मज़ा आया। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं। आप हमेशा की तरह वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, comment कीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप, आपने इस सीरीज़ के प्रीवियस पार्ट्स नहीं देखे हैं तो चेक माय playlist also. मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Till then tata, bye bye, sayonara and take care.